Welcome to my channel codestorywithMIK। तो आज हम अपने अरे Playlist का वीडियो नंबर 92 करने जा रहे हैं। Leetcode नंबर 1992 मीडियम बिल्कुल भी नहीं है, ये काफ़ी आसान क्वेश्चन है। लास्ट टू डेज से हम नॉर्मल DFS और BFS वाले प्रॉब्लम्स बना रहे हैं 2D array में, और ये भी उसी कैटेगरी में फॉल करता है। ठीक है, तो देखते हैं कैसे इसको सॉल्व कर सकते हैं। Find all groups of farmland. ठीक है, देखो क्वेश्चन क्या है, ये बोलता है कि एक M cross N binary matrix है, ये देखो यहाँ पर, जिसमें ज़ीरो का मतलब क्या हुआ, ज़ीरो का मतलब हुआ कि land where zero represents hectare of forested land, मतलब ज़ीरो मतलब हुआ कि वो फॉरेस्ट है, ठीक है, और वन का मतलब हुआ कि वो फार्म लैंड है, है ना, वन मतलब कि वो फार्म लैंड है, ठीक है। To keep the land organise there there are designated rectangular areas of hectares that consist entirely of farm land. मतलब इनको ऑर्गेनाइज करने के लिए क्या किया गया है कि रेक्टेंगुलर एरियाज बनाया गया है जिसमें सिर्फ फार्म लैंड ही होंगे, है ना, इंटायरली ऑफ फार्म लैंड। यहाँ पर देखो, जैसे इधर देखो, जैसे ये है ना, सिर्फ फार्म लैंड है इसमें, तो ये एक रेक्टेंगुलर एरिया हो गया, ये भी फार्म लैंड है, ये भी एक रेक्टेंगुलर एरिया हो गया, है ना, मतलब ग्रुप में बांट दिया गया है, ठीक है। No two groups are adjacent, meaning देखो जिन इनको ग्रुप बोलेंगे, जैसे ये एक ग्रुप हो गया अलग, ये एक ग्रुप हो गया अलग, है ना, जिसमें सिर्फ वन वन है वो अपना अलग ग्रुप है, ये अपना अलग ग्रुप है, ठीक है। और दो कोई भी ग्रुप, अलग अलग ग्रुप डायगनली कनेक्टेड नहीं हो सकता, है ना। जैसे ये देखो, जैसे ये वन था तो ये हॉरिजॉन्टली और वर्टिकली कनेक्ट होके एक ग्रुप बना सकता है, बट कभी भी डायगनली ये लोग कनेक्ट होके ग्रुप नहीं बनाएँगे, मतलब ये वन और ये वन मिलके कभी एक ग्रुप ऐसे नहीं बना सकते, ठीक है, ओनली हॉरिजॉन्टली वर्टिकली। तो ये एक ग्रुप बन जाएगा और यहाँ एक ग्रुप बन जाएगा, दो ही ग्रुप बन पाएगा, ठीक है, ओके। तो अब land can be represented by a coordinate system where the top left corner of land is zero comma zero and the bottom right corner of the land is m minus one n minus one. तो ये पूरा का पूरा लैंड है हमारा, ठीक है, इसका टॉप लेफ्ट क्या है जीरो कॉमा जीरो और बॉटम राइट क्या है m minus one n minus one, ये एम क्रॉस एन का ग्रिड है, ठीक है। Find the coordinates of the top left and bottom right corner of each group. जितने भी ग्रुप्स आप निकाल के दोगे ना फार्मलैंड वाले, जितने भी फार्मलैंड वाले ग्रुप है, तो फार्मलैंड मतलब वैल्यू वन होना चाहिए, तो एक ग्रुप मुझे ये मिल गया, ठीक है, और एक ग्रुप मुझे ये मिल गया, ठीक है। सारे फार्मलैंड आपको रिटर्न करने हैं। तो पहला फार्मलैंड, पहला जो ग्रुप है ना, पहला जो ग्रुप है ये वाला, इसका टॉप लेफ्ट कोऑर्डिनेट क्या है, टॉप लेफ्ट कोऑर्डिनेट है जीरो कॉमा जीरो, और बॉटम राइट भी यही है क्योंकि यही एक सेल है, है ना, वन कॉमा वन, ठीक है। तो एक ग्रुप मुझे ये मिल गया, तो मुझे सॉरी वन जीरो कॉमा जीरो, मतलब बॉटम राइट भी जीरो कॉमा जीरो है क्योंकि ऑब्वियस है यही एक सेल है मेरे इस ग्रुप में। अब इस ग्रुप में ध्यान दो, इस ग्रुप का टॉप लेफ्ट कौन सा सेल है, ये वाला one comma one, one comma one, और बॉटम राइट कौन सा है, ये वाला है ना, ये वाला, यानी कि टू कॉमा टू। तो देखो पहला वाला ग्रुप जो है वो ऐसा, उसको ऐसे रिप्रेजेंट करना, टॉप लेफ्ट का है zero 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 zero, bottom right का भी जीरो जीरो है क्योंकि वो एक ही सेल है, जीरो जीरो। और ये देखो इसका टॉप लेफ्ट है one comma one, one comma one, और बॉटम राइट है टू कॉमा टू, है ना, ये तो टू कॉमा टू। तो देखो ऐसे आपको रिटर्न करना है, ये एक ग्रुप हो गया और ये दूसरा ग्रुप हो गया, यही आपका आंसर है। ये देखो, है ना, ये पहला ग्रुप, ये दूसरा ग्रुप, ठीक है, क्लियर हो गया। आपको बस ऐसे ही टू डी अरे में आपको सारे ग्रुप्स का टॉप लेफ्ट और बॉटम राइट कॉर्नर रिटर्न करना है, कोऑर्डिनेट्स रिटर्न करना है, ठीक है। तो ऑब्वियस सी बात है, सबसे पहला अप्रोच हमारा DFS होने वाला है, क्योंकि देखो DFS की मदद से आप ट्रैवर्स कर सकते हो, ठीक है। आप क्या ट्रैवर्सल कर सकते हो, जैसे मान लेते हैं आपको वन मिला है ना, आपको, आपको समझ में आ गया कि अच्छा आपने किसी ग्रुप पर पक्का कदम रख दिया है, ठीक है। अब आप उस पूरे ग्रुप को विजिट कर लो, ठीक है, और उस ग्रुप का टॉप लेफ्ट और बॉटम राइट वो रिटर्न कर दो आप, ठीक है। टॉप लेफ्ट और बॉटम राइट कोऑर्डिनेट रिटर्न कर दो। तो बट अब पॉइंट ये है कि टॉप लेफ्ट तो समझ में आ गया कि जैसे ही मैंने कदम रखा यहाँ पर तो समझ में आ गया कि हाँ ये जो ग्रुप एक स्टार्ट होने वाला है इसका टॉप लेफ्ट तो यही होगा आई कॉमा जे, जहाँ पर मैं अभी खड़ा हूँ, ठीक है। तो टॉप लेफ्ट तो समझ में आ गया zero comma zero, but bottom right कैसे निकालेंगे? तो कोई बात नहीं, बॉटम राइट अभी आपको नहीं पता तो रहने देते हैं, बट आपको इतना तो समझ में आ गया ना कि DFS मारना है। आप यहाँ पर आ गए, इसका राइट में कोई नेबर है नहीं, लेफ्ट में कोई नेबर नहीं है, ऊपर कोई नेबर नहीं, नीचे भी कोई नेबर नहीं है, क्योंकि जीरो है। हमेशा वन वन से कनेक्ट हो सकता है, ठीक है, जीरो से कनेक्ट नहीं हो सकता। इसका मतलब क्या हुआ कि मुझे यही एक नेबर मिला, सॉरी यही एक सेल मिला इस ग्रुप में, तो एक ही ग्रुप मिला, ठीक है। और इसके बाद चलो ठीक है, इसको आप विजिट मार्क कर दो, ज़ीरो बना दिया आपने, या तो इसको यहाँ पर ऐसे क्रॉस मार्क कर देता हूँ, मतलब मैंने इसको विजिट कर लिया। फिर आप यहाँ पर आए, क्या ये वन है? नहीं। ये वन है? नहीं। ये वन है? नहीं। ये वन है, यस। तो इसका मतलब क्या हुआ, आपने अभी दूसरे ग्रुप पर कदम रख दिया है, ठीक है। तो इसको विजिट मार्क कर दो। यहाँ से इसका नेबर कौन है? इसका नेबर ये है, इसका नेबर ये है, इसका नेबर ये है, तो इन तीनों को आपने कवर कर लिया, तो आपको एक और ग्रुप मिल गया, ठीक है। तो जैसे ही याद है आपने यहाँ पर कदम रखा था तो आप समझ गए थे कि हाँ इस ग्रुप का टॉप लेफ्ट कॉर्नर वाला कोऑर्डिनेट यही होगा, वन कॉमा वन। बट अभी तक आपको बॉटम राइट नहीं मिल पाया, ठीक है। देखो बॉटम राइट क्यों नहीं मिल पाया आप खुद सोचो। मान के चलते हैं ये DFS, ये आपका सेल था, ये आपका सेल था, ठीक है, या तो इसको और बड़ा कर दो, इसको और बड़ा कर देते हैं। मान के चलते हैं यहाँ पर वन कॉमा वन है, two three four two three, ठीक है, यह है ज़ीरो ज़ीरो। मान के चलते हैं आपका वन कॉमा वन यहाँ यहाँ पर वन, सॉरी यहाँ पर आपका वैल्यू वन था, वन कॉमा वन में। तो जैसे आपने यहाँ पर कदम रखा वन कॉमा वन में, तो आप समझ गए कि हाँ टॉप लेफ्ट कॉर्नर तो यही होगा। अब आप यहाँ से DFS मार दो, तो यहाँ से अगर आप DFS मारोगे तो मान लेते हैं यहाँ तक वन था आपका, बाकी ज़ीरो था, ठीक है। तो आपने जैसे DFS मारा तो आपने इसको विजिट मार्क किया, इसको भी विजिट मार्क किया, इसको भी विजिट मार्क किया, इसको भी, इसको भी, इसको भी, इसको भी, इसको भी, इसको भी, ठीक है। तो आपने टॉप लेफ्ट तो मार्क कर दिया था, बट बॉटम राइट देखो कैसे निकालोगे। आप खुद सोचो, कोई भी आप ग्रुप को देख लो, उसका टॉप लेफ्ट तो आपको पता चल ही जाएगा स्टार्टिंग में, लेकिन बॉटम राइट वाला जो होगा ना रो कॉमा कॉलम, तो यानी कि यहाँ पर देखो तो थ्री कॉमा थ्री है, है ना। तो सबसे ज़्यादा मैक्सिमम वैल्यू होगा रो का और कॉलम का, देख लेना, क्योंकि देखो इस ग्रुप में, इस ग्रुप में ये है वन कॉमा वन, ये है वन कॉमा टू, ये है वन कॉमा थ्री, ये है टू कॉमा वन, ये है टू कॉमा टू, ये है two comma three, three one, three two, three three. यहाँ लिख देता हूँ। थ्री कॉमा वन भी आपने विजिट किया होगा, थ्री कॉमा टू भी आपने विजिट किया होगा, थ्री कॉमा थ्री भी आपने विजिट किया होगा। तो ये सारे सेल्स आपने विजिट किए होंगे उस DFS के दौरान। तो इसमें जो सबसे बड़ा वैल्यू होगा ना रो और कॉलम का, वही आपका आंसर होगा। बॉटम राइट, ये देखो ऑब्वियस सी बात है ना, बॉटम राइट सबसे बड़ा होगा क्योंकि देखो सबसे लास्ट में वही आया है। तो देखो मान लेते हैं अभी आप आई आपका यहाँ पर है, जे आपका यहाँ पर है, तो सबसे लास्ट वाला रो यानी कि यहाँ पर इसको I dash मान लो, और सबसे लास्ट वाला कॉलम यानी कि जे डैश, यानी कि ये वाला कॉलम और ये वाला रो है ना, ये वाला पार्ट हो गया। तो ऑब्वियस सी बात है सबसे बड़ा आई का वैल्यू जो आपको मिला होगा अपने नेबर में और सबसे बड़ा जो जे का वैल्यू मिलेगा। तो देखो इतने सारे नेबर्स थे उसके, तो उनमें से सबसे बड़ा आई का वैल्यू कौन है, थ्री है, सबसे बड़ा कॉलम का वैल्यू कौन है, थ्री है। तो यही होगा आपका थ्री थ्री है, इसका बॉटम राइट होगा, ठीक है। तो इस ग्रुप का कोऑर्डिनेट क्या क्या होगा, टॉप लेफ्ट कौन है, one comma one, bottom right कौन है, थ्री कॉमा थ्री, तो ये आपका आंसर होगा, ठीक है। मतलब आपको करना कुछ नहीं है, नॉर्मल DFS मारना है जो आप ऑलरेडी सीख चुके हो। बस DFS मारने के दौरान आप मैक्सिमम रो और मैक्सिमम कॉलम जो वैल्यू आपको मिला होगा वही आपका बॉटम राइट कॉर्नर होगा उस ग्रुप का। टॉप लेफ्ट कॉर्नर तो आपको इधर ही पता चल जाएगा क्योंकि आपने उधर से ही DFS स्टार्ट किया होगा, ठीक है। और हाँ, विजिट मार्क करना मत भूलना, विजिट मार्क करना मत भूलना, क्योंकि देखो जैसे मान लो इसको फिर से मैं लिखता हूँ, मान के चलते हैं पहली बार अभी आप ट्रैवर्स कर रहे हो इस 2D array में, ठीक है। आपको यहाँ जीरो मिला, आपने इसको स्किप मार दिया, zero skip zero skip zero skip zero skip, one मिला, ठीक है। तो आपने ए, आप समझ गए कि आपको ग्रुप का टॉप लेफ्ट कॉर्नर मिल चुका, आप यहाँ से DFS मारोगे तो आप इसको विजिट किया, इसको विजिट किया, इसको विजिट किया। इस DFS के दौरान आपने इन सबको विजिट कर दिया, आपको ये ग्रुप मिल गया, आपने टॉप लेफ्ट और बॉटम राइट निकाल दिया, ठीक है। बट उसके बाद जब दोबारा ट्रेवर्स कर, मतलब ट्रेवर्स अभी आपने कर रहे हो ना 2D array पे, तो आप देखोगे अच्छा ये विजिटेड है, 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 तो दोबारा आप उन पर DFS नहीं मार सकते ना, क्योंकि वो तो विजिटेड हो गए, ये सारे तो विजिटेड हो गए, तो दोबारा उसमें DFS नहीं मारोगे, तो विजिटेड करना मत भूलना, ठीक है। मैं तो क्या करूँगा, मैं सबको जीरो बना दूंगा वापस से, है ना, वन था ना, तो अगर जैसे ही विजिट होगा मैं इसको जीरो मार्क कर दूंगा ताकि मैं दोबारा उस पर विजिट ना करूँ, ठीक है। यहाँ तक क्लियर हो गया। तो नॉर्मल सा DFS है यार, अभी लास्ट टू दो दिन में जो हमने सीखा DFS और BFS 2D array में, बस वही करना है, है ना। कोई भी एक आई कॉमा जे का नेबर अगर इसकी वैल्यू वन है तो यहाँ से DFS स्टार्ट करना है, इसका right neighbour, left neighbour, bottom neighbour और ऊपर वाला नेबर, यही ट्रेवर्सल मारना है। और ये ट्रेवर्सल मैंने आपको पचास बार सिखा रखा है, ठीक है। तो कोड में दिखाऊंगा तो आपको और अच्छे से क्लियर हो जाएगा, ठीक है। बट आपको इतना सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट इसका यही था कि आप बॉटम राइट कॉर्नर कैसे निकालोगे, और वो मैंने आपको यहाँ पर सिखा दिया कि जो सबसे मैक्सिमम वैल्यू होगा ऑब्वियस है वही सबसे बॉटम राइट कॉर्नर होगा। ये रहा three comma three, three comma three. जैसे यहाँ पर इस वाले एग्जाम्पल में देखो, इसको मैं इरेज कर देता हूँ, अब आपको खुद समझ में आ जाएगा। देखो इसका भी आंसर एकदम करेक्ट निकलेगा।
ठीक है, जैसे मान लेते हैं सबसे पहला वाला जब आपको वन दिखा था यहाँ पर, तो आपने यहाँ पर DFS मारा तो आपको पता चल गया कि अच्छा ये मेरा एक नया ग्रुप स्टार्ट हुआ है जिसका टॉप लेफ्ट ज़ीरो कॉमा ज़ीरो है। अब आप यहाँ से DFS मारो, ठीक है, ना ये नेबर है, ना ये नेबर है, ना ये नेबर है, ना ये नेबर, नेबर है, ठीक है। तो इसका मैक्सिमम रो और कॉलम ज़ीरो कॉमा ज़ीरो ही रह गया है ना। तो इसका टॉप लेफ्ट ये है और बॉटम राइट भी यही है, तो इसका आंसर क्या होगा, ज़ीरो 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 ज़ीरो। तो ये एक ग्रुप है। फिर आप यहाँ पर आए, फिर यहाँ पर आए, ये तो ज़ीरो है, इसको स्किप मार दो, यहाँ है ज़ीरो है, स्किप मार दो। फिर आप यहाँ पर आए, आपने यहाँ से DFS मारा, ठीक है, तो आपको समझ में आ गया कि अच्छा मेरा जो टॉप लेफ्ट है वो वन कॉमा वन है। अब बॉटम राइट कैसे निकालोगे, आपको निकालने का टेंशन नहीं लेना, आप बस सिंपल DFS मारो इस पर, इसका नेबर ये है, इसको विजिट मार्क करो, मतलब विजिट मार्क करो, इन सबको विजिट मार्क कर दिया आपने। इस पूरे DFS के दौरान मैक्सिमम रो और कॉलम क्या दिखा होगा, ये रहा, ये दिखा होगा ना टू कॉमा टू, तो आपने लिख दिया टू कॉमा टू। और अब इस बात है यही आपका आंसर भी है। इस ग्रुप का टॉप लेफ्ट ये है, बॉटम राइट ये है, कोऑर्डिनेट पूछ रहा हूँ, है ना, कोऑर्डिनेट, ठीक है। तो ये हो गया आपका DFS, ओके। अब एक बात बताओ, सिमिलर अगर आपको देखा जाए तो आपको ट्रेवर्सल ही तो करना है, आपको ट्रेवर्सल ही तो करना है, और कैसे कर रहे थे, DFS से कर रहे थे, बस आपको पता है कि आपको नेबर कौन कौन है, राइट लेफ्ट ऊपर और नीचे, ठीक है। तो सेम चीज़ आप BFS में नहीं कर सकते हो क्या? अप्रोच टू हमारा वही होगा BFS। आपको क्या करना है, बस नेबर पर ट्रेवर्सल मारना है। पूरे ट्रेवर्सल के दौरान में जो मैक्स रो मिला और मैक्स कॉलम मिला वो आपका कौन होगा, बॉटम राइट कॉर्नर होगा आपके ग्रुप का, ठीक है। और जहां से आपने DFS स्टार्ट किया या BFS स्टार्ट किया होगा वो आपका टॉप लेफ्ट होगा, ऑब्वियस सी बात है, क्योंकि आप जस्ट वहां से ही आपने स्टार्ट किया है अपने BFS या DFS को। तो देखो BFS DFS दोनों हमें आता है, तो दोनों अभी मैं कोड करूंगा, ठीक है, और दोनों में मैं आपको दिखा दूंगा कि मैक्स रो और मैक्स कॉलम मैं अपडेट कर रहा हूँ और कैसे मैं अपना आंसर निकाल रहा हूँ, ठीक है। तो इन दोनों में हमें ज़्यादा टाइम देने की ज़रूरत भी नहीं है, I am pretty sure आपको ये वीडियो देखने की भी ज़रूरत नहीं पड़ी होगी, हम, आपने ऑलरेडी कर दिया होगा, ठीक है। स्टिल मैं आपको कोड करके दिखा देता हूँ, ओके। कोड कर लेते हैं। देखो सबसे पहले मैंने एम और एन निकाल लिया, दोनों का लेंथ और विड्थ निकाल लिया, ठीक है। एम रोज़ और एन कॉलम्स है, और डायरेक्शंस निकालने का तरीका मैंने ऑलरेडी आपको बता रखा है, तो मैंने पहले ही यहाँ पर डिफाइन करके रख दिया है, ठीक है। इसके बाद, हाँ, इसके बाद हमें एक और चीज़ डिफाइन कर लेना चाहिए था, रिजल्ट हमारा टू डी वेक्टर में जाएगा, ठीक है। तो रिजल्ट वेक्टर भी हमने यहाँ पर डिफाइन कर लिया, इसमें हम आंसर अपना ऐड करते जाएंगे, ठीक है। यहाँ तक क्लियर है, ओके। अब देखो यहाँ पर मैंने आपको क्या बोला था कि हम बस ट्रेवर्सल स्टार्ट करेंगे, int i is equal to zero, I is less than m, I plus plus, for int j is equal to zero, j is less than n, j plus plus, ठीक है। यहाँ तक क्लियर है। अब देखो हमें सबसे पहले यहाँ पर क्या देखना था कि अगर हमारा जो लैंड है वो I comma J is equal to is equal to अगर वन हुआ तभी हम वहाँ से DFS स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो मुझे पहला आंसर तो मिल गया, राइट। इंट आर वन मुझे मिल गया, वो आई है। इंट आर टू मुझे मिल गया, वो है कौन है, जे है। अब मैं सॉरी आर टू नहीं, आर वन और सी वन मिल गया मुझे, टॉप लेफ्ट कॉर्नर मिल गया आई और जे। अब बस मुझे क्या निकालना है, इंट आर टू निकालना है जिसको अभी मैं माइनस वन मान लेता हूँ, और इंट सी टू निकालना जिसको अभी मैं माइनस वन मान लेता हूँ। और ये are to C to मैं कैसे निकालूंगा, DFS के दौरान मैक्सिमम जो are to होगा और मैक्सिमम जो सी टू होगा वही मेरा आंसर होगा, ठीक है। तो देखो नॉर्मल मैंने DFS कॉल किया, वहाँ पर मैंने लैंड भेज दिया, ठीक है। और किस से, कहाँ से मैं DFS मार रहा हूँ, आई कॉमा जे से DFS मार रहा हूँ, ठीक है। और R two comma C two मैं भेज दूंगा ताकि मैं maximum R two comma C two update करता रहूँ, और जैसे ही अपडेट होकर आएगा मैं रिजल्ट में पुश बैक कर दूंगा अपने करंट वाले ग्रुप को, जिसका top left corner I comma J था और बॉटम राइट कॉर्नर कौन था, R one, sorry R two comma C two, है ना। आई कॉमा जे को मैंने R one comma C one में डाल दिया था, चलो कोई बात नहीं, यही वेरिएबल यूज़ कर लेते हैं R one comma C one, just for the sake of understanding. R one C one और आर टू सी टू। अब बस मुझे क्या करना है, लास्ट में रिटर्न रिजल्ट कर देना है, लेकिन उससे पहले DFS यहाँ पर लिखना पड़ेगा हमें, राइट। तो चलो अब हम लोग DFS लिखते हैं। तो DFS भी बहुत सिंपल है, वॉइड DFS, जिसमें आप क्या पास कर रहे हो, अपना वेक्टर ऑफ ये, ये पास कर रहे हो जो लैंड है, ठीक है। उसके बाद क्या क्या पास कर रहे हो, int I int J int R two int C two, यही कर रहे हो ना। और आर टू और सी टू को देखो मैं बाई रेफरेंस पास कर रहा हूँ, क्यों, क्योंकि मुझे उसका अपडेट करना है ना, और मैं चाहता हूँ जो भी अपडेट मैं करूँ R two comma C two में वो यहाँ पर रिफ्लेक्ट हो, है ना। वैसे केस में हम हमेशा बाई रेफरेंस पास करते हैं, ठीक है। तो मैंने R two comma C two को बाई रेफरेंस पास किया, अब जो भी मैक्सिमम वैल्यू होगा मैं उसको रिटर्न कर दूंगा, मतलब अपडेट करता रहूँगा R two comma C two का। सबसे पहले तो ये करो कि land of I comma J को आप यहाँ पर विजिट मार्क कर दो, I is equal to zero mark कर दो, ठीक है। अब इसके बाद यहाँ पर अपडेट कर लो, R two is equal to max of R two की वैल्यू जो भी थी ऑलरेडी और आई, और C two is equal to max of C two की ऑलरेडी जो वैल्यू रही, रही होगी और कॉमा जे, ठीक है। यहाँ तक क्लियर है। अब आपको आई कॉमा जे के नेबर्स में ही तो भागना है, यही तो DFS होता है। तो नॉर्मल आप क्या करो, auto and dir in directions, ठीक है। इंट अभी आई है ना, तो आप I डैश निकाल लो, क्या होगा, I plus dir of zero, int J dash निकाल लो, J plus dir of one, ठीक है। तो आपका नया आई और नया डैश जे निकल गया जो नेबर है आपका। अब बस आपको यही चेक करना है कि वो वैलिड होना चाहिए, राइट। वैलिड कैसे चेक करोगे कि आई जो है वो अगर it should be greater than equal to zero होना चाहिए, ठीक है। एंड एंड आई नहीं, मतलब जो नया I डैश है आपका I डैश, ओके। और सिमिलरली आपका जो नया I डैश है it should be less than M होना चाहिए, एंड एंड जो आपका जे डैश है वो should be greater than equal to zero होना चाहिए, एंड एंड जो आपका नया जे डैश है it should be less than N होना चाहिए, ठीक है। और एक और सबसे ज़रूरी चीज़ क्या कि land of I dash and J dash must be equal to one, है ना, तभी तो वो आपका नेबर होगा ना, वैलिड नेबर होगा, ठीक है। तभी मैं उस पर DFS मारूंगा। DFS मारता हूँ, लैंड नया आई डैश, ठीक है, नया जे डैश, और, अ, आर टू सी टू तो पास करते रहेंगे ताकि मैं अपडेट करता रहूँ maximum R two C two को। यहाँ तक क्लियर है, ये आपका अपडेट कर देगा और हमारा सारा काम हो जाएगा। रन करके देखते हैं, we should be able to pass all the test cases. इसके बाद हमारा कौन सा अप्रोच आएगा, इसके बाद हमारा BFS आएगा। तो हम, मैं कुछ नहीं करूँगा, यहीं पर DFS को हटा के BFS इधर ही लिख दूंगा, ठीक है। सबमिट करके देखते हैं, we should be able to pass all the test cases. Time और स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी भी देख लेंगे, पहले BFS का कोड कर लेते हैं, यहीं पर मैं BFS का कोड भी आपको करके दिखा देता हूँ, ठीक है। DFS करेंगे तो देखो यहाँ पर DFS हटा के मैंने BFS लिख दिया है। ऑलरेडी मैंने क्यू ऑफ पेयर ले लिया जहाँ पर मैं कोऑर्डिनेट स्टोर करूँगा पेयर में, और सबसे पहले मैंने B F S I comma J से स्टार्ट किया है, तो Q dot push I comma J डाल दिया मैंने यहाँ पर, ठीक है। और आर टू सी टू देखो पास कर दिया ताकि मैं R two C two update करता रहूँ। ओके, अब मैं अपना BFS स्टार्ट करता हूँ, वही खानदानी टेम्पलेट, जब तक क्यू एम्प्टी नहीं हो जाता तब तक मैं इसको, अ, BFS चलाता रहूँगा, ठीक है। अब देखो ध्यान दो, ऑटो, अ, सॉरी, अ, क्या दो चीज़ें मिलेंगी, pair of int comma int P is equal to Q dot front कर देते हैं, क्यू डॉट पॉप कर देते हैं। अब यहीं पर मैं आर टू और सी टू को अपडेट भी करता रहूँगा, max of R two comma P dot first C two is equal to max of C two comma P dot second. यहाँ तक क्लियर हो गया। ओके, अब मुझे क्या करना है, ये जो करंट, अ, पी जो पेयर है ना, इसके जो डायरेक्शंस है, अ, नेबर्स हैं जो, वो निकालना है मुझे। तो डायरेक्शन में इटरेट करूँगा for auto and D I R directions, ठीक है। इंट जो नया आई डैश होगा आपका, int I dash is equal to, P dot first plus dir of zero, int J dash will be equal to P dot second. यही आपका करंट कोऑर्डिनेट है, है ना। देखो करंट कोऑर्डिनेट कौन सा है, जो पी पेयर में है आपका, पी डॉट फर्स्ट और P dot second, P dot first P dot second. इसमें डेर जीरो, जीरो जोड़ा था, इसमें डेर ऑफ वन जोड़ देंगे, ठीक है। अब आपको बस वही चीज़ चेक करना है कि अगर आपका आई डैश जो है, इट्स, अगर वो greater than equal to zero हुआ एंड एंड आई डैश जो है वो लेस देन एम हुआ एंड एंड जे डैश जो है वो greater than equal to zero होना चाहिए एंड एंड जे डैश जो है वो लेस देन एन होना चाहिए। एंड सबसे ज़रूरी चीज़ कि land of I dash and J dash it must be equal to one, तभी वो मेरा वैलिड नेबर होगा, है ना। ओके, अगर वो वन है तो मुझे उसको सबसे पहले तो विजिट कर दो उसको, land of I dash and J dash is equal to zero mark कर दिया, मतलब उसको विजिट कर दिया हमने। उसके बाद क्यू में पुश कर दो, क्यू डॉट पुश पेयर में करके डाल दो I dash comma J dash. यही कर रहे थे हम लोग, यही दो चीज़ करना होता है, ठीक है। और यहाँ पर हमारा BFS खत्म हो जाएगा, ठीक है। इसको रन करके देखते हैं, सेम कोड था, बस DFS की जगह BFS लिख दिया हमने। Okay, it should run, let's see. हाँ, यहाँ पर DFS की जगह BFS कॉल कर रहे हैं अब हम लोग। रन करके देखते हैं, we should be able to pass all the test cases. Indeed yes, submit करके देखते हैं, ठीक है। देखो ये DFS BFS तो मैंने एक साथ कर दिया। अब हम लोग आते हैं अपने थर्ड अप्रोच में, जो कि मुझे सबसे सिंपलेस्ट अप्रोच लगा और मैंने सबसे पहले उसी सब वही अप्रोच मेरे मन में आया था, ठीक है। तो अब चलो थर्ड अप्रोच से कुछ समझते हैं और उसको कोड करते हैं। आगे बढ़ने से पहले इसका टाइम और स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी देख लेते हैं, BFS और DFS दोनों का। देखो दोनों का टाइम कॉम्प्लेक्सिटी क्या होगा, एम क्रॉस एन होगा। क्यों? क्योंकि भाई आप वर्स्ट केस में आपको सारे सेल्स विजिट करने पड़ेंगे और टोटल कितने नंबर ऑफ सेल्स है हमारे पास, एम क्रॉस एन है, तो ठीक है आपका टाइम कॉम्प्लेक्सिटी इतना हो जाएगा। बट स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी डिफर करेगा। देखो DFS के केस में हमने कोई भी एक्स्ट्रा स्पेस नहीं लिया है, ठीक है। मैं रिकर्शन की वजह से जो हमने सिस्टम का स्टैक का स्पेस लिया उसको अभी इग्नोर कर रहा हूँ, बट हमने अलग से कोई एक्स्ट्रा स्पेस नहीं लिया है जिसको हमने ऑक्सिलरी स्पेस बोलते हैं। तो हमारा auxiliary space complexity O of one है, लेकिन हमारा जो BFS था, आपको याद होगा BFS में हमने क्यू लिया था, इसीलिए इसका टाइम कॉम्प्लेक्सिटी ओ ऑफ कितना हो जाएगा, टोटल नंबर ऑफ कितने नंबर ऑफ सेल्स होंगे, M cross N number of cells होंगे। तो वर्स्ट केस में इसका स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी इतना हो जाएगा। तो अपने अप्रोच थ्री में, जो कि काफ़ी सिंपल है, सबसे सिंपलेस्ट अप्रोच मुझे वही वही लगा और सबसे पहले मैंने इसी अप्रोच से बनाया था, क्योंकि देखो काफ़ी स्ट्रेट फॉरवर्ड सा अप्रोच है। आपको क्या करना है, जैसे ही आपको कोई वन दिखता है, मान के चलते हैं आपको ये वन दिखा, तो आपको ये तो हंड्रेड परसेंट पता चल गया ना कि हाँ मेरा टॉप लेफ्ट कॉर्नर तो यही होगा, राइट। तो मैं यहाँ लिख देता हूँ आर वन मतलब रो ये है और कॉलम वन मेरा ये होगा, यानी कौन होगा, वन कॉमा वन होगा। ये तो आपको पता चल गया, ये टॉप लेफ्ट कॉर्नर है आपका। यहाँ मैं लिख भी देता हूँ टॉप लेफ्ट कॉर्नर होगा, ये तो आपको पता है। अब बस आपको आ, क्या करना है कि देखो ऑब्वियसली बात है ना, क्वेश्चन में दे रखा है कि ये अपने हॉरिजॉन्टली कनेक्टेड है, जितने भी वन होंगे उससे कनेक्टेड होकर ये ग्रुप बना सकता है, या तो वर्टिकली नीचे जितने भी वन होंगे उससे कनेक्ट होकर ये एक ग्रुप बना सकता है। तो मैं क्या करूँगा, ब्लाइंडली राइट साइड हॉरिजॉन्टली जाता रहूँगा जाता रहूँगा जब तक मुझे वन मिलता रहेगा, ठीक है। तो देखो मैं अभी यहाँ पर खड़ा हूँ वन कॉमा वन में, तो मैं हॉरिजॉन्टली राइट जाता रहूँगा जब तक मुझे वन मिलता रहेगा, क्योंकि वो उसका ग्रुप में का हिस्सा होगा। जैसे मुझे यहाँ पर ही वन मिल गया, मैं यहाँ पर आ गया, ठीक है। फिर मैं यहाँ पर आ गया, मैं तो देखा अच्छा मैं यहाँ पर आउट ऑफ बाउंड हो चुका हूँ, इसको आर टू सी टू मान लेते हैं, ठीक है। पहले मैं वन कॉमा वन पे था, अब मैं आर टू सी टू मेरा क्या हो गया देखो तो वन कॉमा टू हो गया। तो यहाँ पर भी वन है तो बढ़िया है, तो ठीक है, मतलब मैंने इसको भी अपने ग्रुप में शामिल कर लिया। अब फिर मैं आगे बढ़ाऊँगा, रो रो आर टू मेरा वन होगा, कॉलम टू मेरा थ्री हो जाएगा, सी टू मेरा थ्री हो जाएगा। बट ये तो आउट ऑफ बाउंड हो गया ना हम लोग, ठीक है। तो उसके जस्ट पहले वाला जो भी मेरा लास्ट ये रहा होगा आर टू सी टू, ठीक है, वो उस, वो मेरा क्या होगा, राइट मोस्ट पॉइंट होगा इस ग्रुप का, राइट मोस्ट पॉइंट, ठीक है, आर टू सी टू। और फिर मैं क्या करूँगा, यहाँ से एकदम स्ट्रेट नीचे चला जाऊँगा कि जहाँ तक ये मैक्सिमम जा सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं अगर मैक्सिमम जाऊँ तो यहाँ पर मुझे क्या मिलेगा, आर थ्री मेरा मिलेगा, कौन सा रो है भाई, टू सेकंड वाला रो है, ये वाला रो है ना, और कॉलम थ्री कौन सा मिलेगा, कॉलम थ्री मेरा वन मिलेगा, ठीक है। अब एक चीज़ ध्यान दो, इसका मतलब पता है क्या हुआ कि याद करो मैंने यहाँ से स्टार्ट किया था ना ट्रैवर्स करना, मतलब मैक्सिमम ये कॉलम यहाँ तक जाएगा, कॉलम नंबर टू तक जाएगा, मैक्सिमम कॉलम इसका ये है, है ना, ये वाला कॉलम है, कॉलम नंबर टू होना चाहिए था यहाँ पर, यानी कि मैक्सिमम ये कॉलम नंबर टू तक जा सकता है, है ना। और मैक्सिमम कितना रो तक नीचे जा सकता है, यहाँ तक जा सकता है, ये वाला रो पर मैक्सिमम इतने रो तक जा सकता है, याद करो ये रहा सेकंड रो तक जा, जा पाए थे मैक्सिमम। और ऊपर जब राइट मोस्ट गए थे तो मैक्सिमम कितने में कॉलम तक जा पाए थे, इतने में कॉलम तक जा पाए थे, सेकंड कॉलम तक। तो देख रहे हो इंटरसेक्ट कहाँ पर कर रहा है, यही पक्का आपका बॉटम राइट कॉर्नर होगा हमेशा, ठीक है। तो मैक्सिमम कितने में कॉलम तक जा, जा पाए थे, देखो तो कॉलम नंबर टू तक, जो कि मेरा यह सी टू है। और मैक्सिमम कितने रो तक जा पाए थे नीचे, रो नंबर टू तक, जो कि मेरा ये आर थ्री है, ठीक है। तो टू कॉमा टू मेरा होगा, मतलब नीचे वाला रो और राइट मोस्ट वाला कॉलम, यानी कि टू कॉमा टू, ये मेरा बॉटम राइट कॉर्नर होगा। तो मुझे ये भी मिल गया टू कॉमा टू। तो ये जो ग्रुप मुझे मिला इसका टॉप लेफ्ट है वन कॉमा वन और बॉटम राइट क्या मिला टू कॉमा टू, ठीक है, एज सिंपल एज दैट. तो काफ़ी सिंपल था ये वाला। सिमिलरली अगर आप ये चीज़ यहाँ भी लगा के देखो, जैसे ही आपको यहाँ पर वन मिला तो आप अभी जीरो कॉमा जीरो पर हो, ये आपका टॉप लेफ्ट कॉर्नर होगा। फिर इसके बाद आप क्या करोगे, राइट मोस्ट जाते रहोगे तब तक जब तक आपको वन मिलता जाए। जैसे ही आप यहाँ पर आए, आपने देखा कि अच्छा यहाँ वन तो है ही नहीं, यहाँ तो वन है ही नहीं, तो आपने इससे पहले तक कौन से कॉलम तक मैक्सिमम जा, जा पाए, आप बस इसी कॉलम तक मैक्सिमम जा पाए जीरो कॉमा जीरो तक, ठीक है। और नीचे आप कितना मैक्सिमम जा पाओगे, जहाँ पर वैल्यू वन हो, आप ये नीचे गए, आपने देखा अच्छा ये तो ज़ीरो है, तो मैक्सिमम आप इसी रो तक जा पाए। तो देख लो ये रो और ये कॉलम कहाँ इंटरसेक्ट किया, जीरो कॉमा जीरो पर, ठीक है। यहाँ तक क्लियर हो गया। बहुत सिंपल सा ये फंडा है एक्चुअली में ना। मैं आपको एक और एग्जांपल दिखा देता हूँ यहाँ पर। मान लेके चलते हैं आपका कुछ ऐसा एग्जाम्पल होता, यहाँ पर वन होता, वन होता, वन होता, वन होता, वन होता, वन होता, यहाँ zero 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 zero, मान के चलते आप यहाँ पर आ गए, आपको पहला वन यहाँ पर दिखा, ठीक है। तो आपको, आपको कुछ नहीं करना है, आपको ये तो समझ में आ गया ना कि zero one two three zero one two three, आपको ये तो पता चल गया कि हाँ वन कॉमा ज़ीरो आपका टॉप लेफ्ट कॉर्नर होगा, ये जो भी ग्रुप है ये। अब आपको कुछ नहीं करना, राइट मोस्ट जाओ, देखो कितना मैक्सिमम कॉलम तक जा सकते हो। राइट मोस्ट, राइट मोस्ट आप सेकंड कॉलम तक जा सकते हो, क्योंकि देखो उसके बाद जीरो आ चुका है, तो मैक्सिमम राइट मोस्ट कॉलम आपका टू है, इसको आपने हाईलाइट कर लिया। और मैक्सिमम नीचे आप कितने रो तक जा सकते हो, देखो तो टू ही तक जा पाओगे, क्योंकि देखो नीचे जीरो है यहाँ पर, है ना, नीचे जीरो है।
ठीक है, तो इसके बाद देखो आपको पता चल गया कि अच्छा इतना रो है और इतना कॉलम है। ठीक है, तो अब देखो यहाँ पर ये वाला रो आपको मिल गया और ये वाला आपको कॉलम मिल गया, तो यानी कि ये इसका बॉटम राइट कॉर्नर है, है ना। क्या है देखो तो टू कॉमा टू, ठीक है, तो one zero two comma two. समझ में आ गया, ये चीज़ समझ में आ गया। और हाँ, इसके बाद एक चीज़ करना मत भूलना, जैसे मान के चलो आपने टू कॉमा टू और वन कॉमा ज़ीरो निकाल तो लिया, ठीक है, तो आपने यहाँ यहाँ गए होगे, पहले तो इधर आए थे, यहाँ गए, फिर यहाँ गए, मैक्सिमम यहाँ तक गए होगे, फिर यहाँ गए, मैक्सिमम यहाँ तक गए होगे, ठीक है। तो आपने निकाल लिया कि हाँ ये वाला बॉटम राइट कॉर्नर होगा, तो इन लोगों को विजिट करना मत भूलना भाई, है ना। इसको भी ज़ीरो बना देना, मतलब विजिट हो चुका है, इसको भी ज़ीरो, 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 ठीक है। तो पहले तो राइट मोस्ट ट्रैवल करके कॉलम निकाल लेना, फिर बॉटम मोस्ट ट्रैवल करके रो निकाल लेना, ठीक है। उसके बाद जो बीच में बचे हुए वंस है ना, उन लोगों को ज़ीरो विजिट करना मत भूलना, विजिट ज़रूर कर लेना, ठीक है। उसके पीछे भी रीज़न है, अगर आप मान लेते हैं विजिट नहीं करोगे तो देखो प्रॉब्लम क्या होगा। देखो मान लेते हैं आपने यहाँ से यहाँ पर आप आए, आपने इन लोगों को ट्रैवल किया तो आपको पता चला मैक्सिमम यहाँ तक कॉलम है मेरा, कॉलम नंबर टू, फिर नीचे गया तो मैक्सिमम रो नंबर टू है, ठीक है, रो नंबर टू तक मैक्सिमम जा सकते हो। आपको मिल गया ये, बट आपने इन लोगों को मार्क कहाँ किया, इन लोगों को अलग से ट्रैवल करके मार्क ज़रूर कर लेना, ठीक है, कि यहाँ से यहाँ तक के जितने भी वन और वन है उनको ज़ीरो मार्क कर दो, ज़ीरो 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 ज़ीरो, तो ये आपका ग्रुप बन गया, ठीक है। काफ़ी सिंपल अप्रोच है। जब अभी कोड करेंगे तो सेम स्टोरी मैं आपको सुनाऊंगा और अब आप खुद से कोड भी कर लोगे, ठीक है। तो जल्दी से चलो इसका भी कोड करते हैं और इसका भी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी वर्स्ट केस में क्या होगा, O of M cross N, क्योंकि आप सारे सेल्स को सिर्फ एक बार विजिट करोगे। Space complexity O of one होगा क्योंकि आपने कोई भी स्पेस नहीं लिया, ठीक है। तो चलो इसका भी कोड करते हैं और इसको फिनिश करते हैं। अप्रोच है तो बहुत सबसे सिंपल, मैंने एम और एन निकाल दिया, रिजल्ट डिफाइन कर दिया already. For int I is equal to zero, I is less than M, I plus plus, simple traversal करना था इसमें, int J is equal to zero, J is less than N, J plus plus, ठीक है। अब देखो मैंने आपको बोला था ना कि अगर हमें land of I comma J is equal to equal to zero मिलता है तो कंटिन्यू कर जाऊँ, क्योंकि मुझे जीरो पर DFS या BFS मतलब जीरो मेरा ऑब्वियस है लैंड है ही नहीं, तो उसको हटा दो, ठीक है। हमें सिर्फ वन से मतलब है। अब देखो मुझे क्या करना है, अगर मुझे ज़ीरो नहीं मिला मतलब मुझे पक्का वन मिल चुका है, तो सबसे पहला काम आपका क्या क्या होना चाहिए, find the right most column, आपको यही ढूंढना है ऑफ द करंट ग्रुप, है ना, राइट मोस्ट कॉलम आपको ढूंढना है। तो आप कैसे करोगे, अभी तो C one is equal to J को ही मान लो, सॉरी सी वन, अभी मान के चल लो कि जे जो है ना आपका कॉलम वही आपका राइट मोस्ट कॉलम है, अभी के लिए मान के चल लो। अब आपको क्या करना है, राइट मोस्ट जाओगे कैसे, C one less than N तक होना चाहिए, and and land of रो तो आपको फिक्स है ना, आपको बस राइट जाना, तो रो तो फिक्स्ड है आपका, आई एथ रो है, लेकिन आपका सी वन चेंज हो रहा है, ठीक है, लेकिन वो वन होना चाहिए, तभी आप राइट मोस्ट जाते रहोगे। अब राइट मोस्ट जा रहे हो तो कॉलम चेंज हो रहा है, मतलब सी वन प्लस प्लस हो रहा है, ठीक है। इसके बाद अब देखो, find the bottom most row of the current group. Simple, एक तो राइट मोस्ट ट्रैवल किया, अब बॉटम मोस्ट नीचे ट्रैवल मार रहे हैं, तो इसका आर टू मान लेते हैं, मान के चलते यही मेरा बॉटम मोस्ट है, करंट वाला जो रो है मेरा, तो R two is equal to I कर दिया अभी। अब इसको नीचे तक ले आते हैं, R two less than M होना चाहिए and and land of R two, row change हो रहा, कॉलम तो फिक्स है ना, जेथ कॉलम है, अगर वो वन हुआ तो ठीक है, आर टू को प्लस प्लस करते जाओ, ठीक। बल आप थोड़ा सा बेटर कर सकते हो, जैसे मैंने सी वन और आर वन करना चाहिए था, आर टू पता नहीं मैंने क्या सोच के लिख दिया, आर वन और ये आर वन, तो ये आर वन सी वन जो है ना, मैं बॉटम राइट कॉर्नर का कोऑर्डिनेट निकालना चाह रहा हूँ, और टॉप लेफ्ट आपको ऑलरेडी पता है आई और जे, क्योंकि वहीं से आपने अभी आपको वन मिला है ना, अभी लैंड आई कॉमा जे में आपको वन मिला, तभी तो आप फिर ट्रावर्सल करके सी वन और आर वन निकालना चाह रहे हो, ठीक है। अब देखो ध्यान दो, आपको बॉटम राइट निकालना है ना, तो सी वन देखो क्या होगा, C one will be equal to, अगर सी वन मेरा जीरो के बराबर रहा तो ठीक है, तो वही सी वन मेरा वही हो जाएगा, वही मेरा कॉलम हो जाएगा बॉटम राइट। और अगर ऐसा नहीं हुआ तो सी वन माइनस वन करेंगे। याद करो सी वन माइनस वन क्यों कर रहे हैं, क्योंकि भाई यहाँ पर जब आप वाइल लूप से निकलोगे तो ऑब्वियस सी बात है ना, या तो C one less than N हुआ, ग्रेटर देन, या सॉरी सी वन या तो इक्वल टू एन हो गया होगा तब निकल सकते हो, या फिर लैंड आई सी वन पक्का जीरो हो गया होगा तभी आप यहाँ से बाहर निकले होगे। तो ऑब्वियस सी बात है ना, सी वन एक आगे बढ़ चुका होगा तो उसके जस्ट पहले तक का सी वन चाहिए, तो सी वन माइनस वन कर दिया मैंने। हाँ, एक बेस केस चेक कर लेना कि सी वन अगर जीरो हुआ तब सी वन ही रहने देना, उस केस में सी वन माइनस वन मत कर देना, ठीक है, ओके। इसी तरह जो आर वन है आपका, है ना, अगर आपका आर वन है तो ऑब्वियस बात है, देखो यहाँ वाइल लूप से आर वन, ये ब्रेक कब होगा, ये वाइल लूप या तो आर वन एम के बराबर हो चुका होगा या तो land of R one J zero के बराबर हो चुका होगा, तभी इन दोनों केस में वो ब्रेक हो जाता, ठीक है। तो ऑब्वियस सी बात है आर वन माइनस वन करेंगे, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है या तो मैं आउट ऑफ बाउंड हो चुका हूँ आर वन की वजह से, या फिर ये वाला जीरो में मैं आ गया हूँ land of R one comma J, तो मुझे एक पहले वाला रो चाहिए ना, तो आर वन माइनस वन करेंगे। बट हाँ, बाउंड चेक कर लेना कि आर वन अगर जीरो के बराबर हुआ, ठीक है, तब आर वन ही असाइन कर देना, नहीं तो फिर आर वन माइनस वन कर देना, क्योंकि फिर वो हो जाएगा ना, नेगेटिव हो जाएगा अगर आर वन जीरो हुआ तो, ठीक है। यहाँ तक क्लियर है। तो आपने सी वन और आर वन निकाल लिया, ठीक है, तो आपको रिजल्ट ऑलरेडी मिल चुका है। पुश अंडरस्कोर बैक, ठीक है, टॉप लेफ्ट याद है कौन था, आई कॉमा जे था, यही से आपने स्टार्ट किया था सब कुछ, और बॉटम आपको मिल चुका है, कौन सा रो है भाई, आर वन, और कौन सा कॉलम है, सी वन। यहाँ तक क्लियर है। अब याद करो सबसे important, mark all the in between ones to zeros, जितने भी बीच में वंस थे ना उनको जीरो में कन्वर्ट कर दो, मतलब फॉर इंट के वेरिएबल ले लेते हैं, K is equal to I, K is, अब देखो कौन से रो तक जाओगे, less than equal to bottom right तक, बॉटम वाले कॉर्नर रो तक जाओगे। कौन सा था, आर वन था ना आपका बॉटम, मतलब इस ग्रुप का टॉप लेफ्ट रो कौन था, आई कॉमा जे, और बॉटम राइट क्या था, R one comma C one. तो इतने बीच में ट्रेवर्सल करने के लिए आपको ऐसा फॉर लूप लिखना पड़ेगा, ठीक है, के प्लस प्लस, क्योंकि देखो आप करंट आई रो से स्टार्ट करोगे और नीचे वाले रो तक जाओगे, बॉटम रो तक। और इसी तरह for int L is equal to current column कौन सा था, जेथ कॉलम था, और बॉटम राइट सबसे राइट मोस्ट कॉलम कौन सा है, L less than equal to C one, है ना, एल प्लस प्लस। सब अब आपको क्या करना है, उन सबको लैंड ऑफ के कॉमा एल को जीरो मार्क कर देना है, विजिटेड ऑल, ठीक है। लास्ट में अब आपको क्या करना है, रिटर्न रिजल्ट कर देना है। ओके, रन करके देखते हैं। और देखो इस केस में भी वर्स्ट केस में आप सारे सेल्स को सिर्फ एक ही बार विजिट करोगे, है ना, क्योंकि आप कोई भी, क्योंकि आपने अब हर सेल को विजिट भी मार्क करते जा रहे हो, है ना। अब अब ये मत सोच लेना कि इस डबल फॉर लूप के अंदर दो तीन वाइल लूप लगा रखा है तो time complexity M into N से ज़्यादा होगा, ऐसा नहीं होगा। कोई भी सेल को आप दो बार से ज़्यादा विजिट ही नहीं, सॉरी एक बार से ज़्यादा विजिट ही नहीं कर रहे हो, हर सेल एक ही बार विजिट होगा। और टोटल कितने नंबर सेल्स सेल्स है, एम क्रॉस एन, तो time complexity M cross N ही होगा। और स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी ऑफ वन होगा क्योंकि आपने कुछ नहीं लिया है यहाँ पर स्पेस में, ठीक है। ये भी पास हो गया। I hope I was able to help. See you in the next video. Thank you.